सुप्रभात, आदाब, नमस्कार। आप पढ़ते रहिए satyamnews और देखते रहिए bhadohi जिले का अपना WEB TV satyamnews. आज गुरुवार को bhadohi जिले की खबरों को लेकर एक बार फिर आपके साथ हाजिर हूं मैं नसीर कुरैशी। आइए फटाफट खबरों की करते हैं शुरुआत। bhadohi तहसील में भ्रष्टाचार का आरोप लगाते हुए bhadohi बार एसोसिएशन तहसील bhadohi में चल रहे हड़ताल को लेकर अब अधिवक्ता दो गुट में बंट गए हैं और अब अलग-अलग सुर पर बोलने लगे हैं। आपको बता दें कि बार एसोसिएशन तहसील bhadohi के अध्यक्ष प्रसन्न मिश्रा के नेतृत्व में bhadohi तहसील में व्याप्त भ्रष्टाचार व एसडीएम bhadohi के तबादले की मांग को लेकर न्यायिक कार्य से विरत रहते हुए सातवें दिन भी हड़ताल जारी रखा। इसी बीच bhadohi बार एसोसिएशन तहसील bhadohi के पूर्व अध्यक्ष रहे मोतीलाल सहित अन्य अधिवक्ता दो गुट में बढ़ते नजर आ रहे हैं। बाकायदा प्रेस नोट जारी कर हड़ताल समाप्त करने की मांग कर रहे हैं। इसी को लेकर बुधवार को bhadohi तहसील में अधिवक्ताओं के दो गुटों के बीच कहासुनी व नोकझोंक भी हुई है, जबकि अध्यक्ष प्रसन्न कुमार मिश्रा का गुट अब भी एसडीएम bhadohi के तबादले को लेकर अड़ा हुआ है। मोड़ रेलवे स्टेशन के समीप श्री विनायक महादेव मंदिर का जीर्णोद्धार के बाद मंदिर में शिव परिवार की मूर्ति स्थापित की गई है। इस दौरान कलश यात्रा की भी धूमधाम से निकाली गई है। विधिवत रूप से पूजा अर्चना के बाद मंत्रोच्चारण के साथ ही शिव मंदिर में भगवान शिव गणेश, भगवान कार्तिकेय, नंदी माता पार्वती सहित शिव परिवार की मूर्ति को स्थापित किया गया है। मूर्ति स्थापना के दौरान भगवान शिव के जयकारे के साथ पूरा इलाका भक्तिमय नारों से गूंज उठा। कलश यात्रा मोड़ स्टेशन से पूर्वी त्रिमुहानी होते हुए पश्चिमी त्रिमुहानी होकर मंदिर पर पहुंचा। इस दौरान कलश यात्रा में मौजूद भक्तगण डीजे की धुन पर नाचते गाते व भगवान शिव के परिवार का नारा लगाते चलते रहे। इस मौके पर मेहीलाल जायसवाल, अमृतलाल जायसवाल, महेश जायसवाल, असरफी जायसवाल सहित काफी भक्तगण मौजूद रहे। गर्मी के बढ़ने के साथ ही साथ bhadohi जिले में आग लगने की घटनाएं भी शुरू हो जाती हैं। खासकर सैकड़ों बीघा किसानों के गेहूं की फसल भी आग निगल जाती है। ऐसे में bhadohi जिले का अग्निशमन विभाग आग की घटनाओं को रोकने की तैयारी में जुट गया है। इस संबंध में जिला अग्निशमन अधिकारी ओम प्रकाश माथुर ने बताया कि आग लगने जैसी घटनाओं व आपात स्थिति के लिए विभाग को तैयार किया जा रहा है।
बताया कि चार फायर टेंडर, 25 दमकल कर्मी तथा तीन पोर्टेबल पंप अग्निशमन विभाग में मुस्तैद कर दिए गए हैं और हर चुनौती के लिए तैयार हैं। साथ ही खेतों के ऊपर से गुजरे विद्युत तारों को टाइट कराने के लिए विद्युत विभाग को निर्देश दे दिया गया है। कहा कि इन्हीं सब मौजूदा संसाधनों से चुनौतियों से निपटा जाएगा। साथ ही अग्निशमन अधिकारी ने बताया कि आग पर काबू पाने के लिए लगातार हॉस्पिटल, इमारतें, कंपनियों का निरीक्षण कर अग्निशमन यंत्र लगवाए जाने का निर्देश दिया जा रहा है। भदोही शहर कोतवाली के पीछे किराए के मकान पर रहने वाले गुलाम रसूल नामक व्यक्ति अपने 11 साल के बच्चे मोहम्मद शमीर को लेकर साइकिल से अजमेर शरीफ के लिए निकला था, जहां अजमेर शरीफ पर पहुंचकर उसने भदोही जनपद सहित देश प्रदेश की खुशहाली व अमन चैन के लिए दुआ मांगी। आपको बता दें कि गुलाम रसूल नामक यह व्यक्ति वाराणसी के खजुरी का रहने वाला है तथा भदोही कोतवाली के पीछे एक किराए के मकान में रहता है, जहां इस शख्स ने अजमेर तक की यात्रा साइकिल से करने की ठानी थी। गुलाम रसूल ने साइकिल से यह यात्रा वाराणसी से शुरू की थी, जो भदोही होते हुए अजमेर पहुंचा और ख्वाजा की दरगाह पर चादर चढ़ाकर अमन चैन की दुआ मांगी। भदोही पहुंचने पर तमाम लोगों ने उसका स्वागत किया। यह यात्रा उसने अपने बच्चे के साथ पूरी की है। सड़क नवीनीकरण कार्य में लगे एक मजदूर पर तारकोल गिर गया, जिससे वह झुलस गया है। मामला कोइरौना थाना अंतर्गत नहर पुलिया पर सड़क के नवीनीकरण का कार्य चल रहा था, जहां बिहार के मुजफ्फरनगर कर्जा चक्की निवासी रामदयाल नामक 40 वर्षीय मजदूर काम कर रहा था। तभी उसके ऊपर गर्म तारकोल गिर गया, जिससे उसका हाथ, पैर, सीना झुलस गया है। झुलसे मजदूर को सरकारी एम्बुलेंस से उसके साथी महाराजा चेत सिंह जिला चिकित्सालय लेकर पहुंचे थे, जहां उसका उपचार चल रहा है। मजदूर पर तारकोल गिरने से अन्य मजदूरों में हड़कंप मच गया था। गोपीगंज में हुए अलग अलग सड़क हादसे में दो लोग घायल हुए हैं, जिसमें एक होमगार्ड भी शामिल है। ज्ञानपुर गोपीगंज मार्ग के धानीपुर पेट्रोल पंप के समीप की है, जहां ज्ञानपुर स्थित एसपी कार्यालय पर ड्यूटी करने जा रहे निर्भय यादव नामक एक बाइक सवार होमगार्ड कुत्ता को बचाने के चक्कर में घायल हो गया। गंभीर रूप से होमगार्ड के घायल होने की सूचना आसपास के लोगों ने यूपी डायल 112 पुलिस को दी, जहां पुलिस ने होमगार्ड को सीएचसी गोपीगंज में भर्ती करा दिया है। इसी तरह दूसरी घटना गोपीगंज थाना क्षेत्र के ही बघेल छावनी मिर्जापुर रोड की है, जहां एक बाइक सवार कार की चपेट में आ गया, जिससे युवक मामूली रूप से घायल हुआ है। युवक गोपुर का निवासी बताया गया है। युवक बघेल छावनी से मिर्जापुर रोड की तरफ जैसे ही मुड़ा, वैसे ही सामने से आ रही एक तेज रफ्तार कार से उसे टक्कर मार दी।
इस हादसे से मौके पर काफी भीड़ जमा हो गई, जहां आसपास के लोगों ने घायल युवक का इलाज नगर के ही एक निजी अस्पताल में कराया है। इसे कहते हैं खबर का धमाकेदार असर। बनने लगी क्षतिग्रस्त गौरव पथ मार्ग की सड़क। आपको बता दें कि भदोही शहर के विवेकानंद चौराहा बाईपास मार्ग से नई बाजार मार्ग डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के नाम से इस मार्ग का नामकरण गौरव पथ पर कर दिया गया है तथा बाकायदा विभागीय अधिकारियों ने इस पर एक संकेतक बोर्ड भी लगाया हुआ है, जिस पर नई बाजार की एक छात्रा का भी इस बोर्ड पर नामकरण किया गया है। लेकिन सड़क की हालत बद से बदहाल थी। इस खबर को satyamnews ने प्रमुखता से दिखाया था। खबर का बड़ा असर हुआ है। विभागीय अधिकारियों ने संज्ञान में लेते हुए क्षतिग्रस्त सड़क का निर्माण कार्य शुरू करा दिया है। आप तस्वीरों में भी देख सकते हैं कि बाईपास से नई बाजार जाने वाले मार्ग पर लेपन व मरम्मत का कार्य किया जा रहा है। एक बार फिर satyamnews की खबर का धमाकेदार असर हुआ है। दोपहिया वाहनों के चेकिंग अभियान के दौरान अक्सर यह देखने को मिलता है कि साधारण सीधे साधे कमजोर बाइक चालकों का तो चालान कर दिया जाता है, यहां तक कि चालान का आंकड़ा पूरा करने के लिए सड़कों के किनारे खड़ी बाइकों को भी चालान करने का मामला कई बार सामने आ चुका है। लेकिन कुछ रसूखदार व थाना कोतवाली में बैठकर चाय की चुस्कियां लेने वाले के करीबियों की बाइक अगर चेकिंग के दौरान रोकी गई तो साहब के फोन घनघनाने लगते हैं। वहीं दूसरी ओर अगर कोई शरीफ सीधा साधा व्यक्ति किसी अंतिम संस्कार में या दवाई लेने जा रहा हो, वह लाख मिन्नतें करता रहा हो, लेकिन साहब सुनने वाले नहीं हैं। ऐसा नज़ारा अक्सर वाहन चेकिंग स्थल पर देखने को मिलता है। बुधवार को ज्ञानपुर कोतवाली के समीप वाहन चेकिंग अभियान चलाया गया। ज्ञानपुर कोतवाल मोहम्मद आलमगीर नेतृत्व में चले इस वाहन चेकिंग अभियान में कुल चौवालीस वाहनों का चालान किया गया है। ज्ञानपुर विकासखंड के गलहिया ग्राम सभा के प्राथमिक विद्यालय के पास लगा ट्रांसफार्मर लगभग एक माह से खराब पड़ा हुआ है। इस संबंध में विद्यालय के प्रधानाचार्य व ग्रामीणों ने विद्युत विभाग से अवगत भी कराया, लेकिन अभी तक ट्रांसफार्मर सही नहीं किया जा सका। एक ओर जहां जिलाधिकारी आर्यका अखौरी प्रत्येक बैठक में विद्युत विभाग को सख्त निर्देश दे रही हैं कि जले व खराब ट्रांसफार्मर को 24 घंटे के भीतर सही किया जाए अथवा उसे बदला जाए, लेकिन विद्युत विभाग की लापरवाही के चलते मोड़ फीटर के अंतर्गत आने वाले जले इस ट्रांसफार्मर को अभी तक बदला नहीं जा सका, जिससे जहां शाम होते ही गांव अंधेरे में डूब जाता है, वहीं विद्यालय में आने वाले बच्चे गर्मी में बिलबिला उठ रहे हैं। विद्यालय का समरसेबल पंप भी नहीं चल पा रहा है, जिससे बिन पानी के मासूम स्कूली बच्चे तड़प रहे हैं। ऐसे में विद्युत विभाग के लापरवाही का खामियाजा मासूम बच्चे व गांव वाले भुगतने को मजबूर हैं।
उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव में अभी भले ही एक साल का समय बाकी हो, लेकिन राजनीतिक दलों ने अपनी तैयारियां शुरू कर दी हैं। ऐसे में बसपा सुप्रीमो मायावती विधानसभा चुनाव को देखते हुए मिशन 2022 की तैयारी में जुट गई हैं। इसी के तहत मिर्जापुर मंडल के बसपा कोऑर्डिनेटर की जिम्मेदारी सुरियावा इलाके के मलेपुर निवासी सुरेश चंद गौतम को दी है। भदोही जिले के नेता को मंडल स्तर की जिम्मेदारी मिलने पर कार्यकर्ताओं में उत्साह देखा गया। इस दौरान बसपा कार्यकर्ता राकेश वर्मा, राजेंद्र गौतम, राम नरेश, मनोज व रवि ने नवनियुक्त कोऑर्डिनेटर को फूल माला पहनाकर उनका स्वागत किया है। गाजीपुर के चार युवक सिद्धार्थ पेवार, अभिषेक, हिमांशु और राहुल ने गांव में स्वरोजगार बढ़ाने व शहरों की तरफ पलायन रोकने के लिए भारत यात्रा शुरू की है। बुधवार को गाजीपुर से शुरू हुई यह यात्रा भदोही जिले के ज्ञानपुर में पहुंची। इस दौरान युवाओं ने सैकड़ों से ज़्यादा लोगों से संपर्क करने के साथ ही साथ एक एक मुट्ठी अनाज इकट्ठा किया है। यह अनाज गरीबों में बांटा जाएगा। इस संबंध में सिद्धार्थ पेवार ने बताया कि एक मॉडल के माध्यम से युवाओं को गांवों की समृद्धि की जानकारी दी जा रही है। वहीं युवाओं से कहा कि अगर युवा चाहे तो अपने गांव में ही ग्रामीण रोजगार शुरू कर सकते हैं, जिससे ग्रामीण इलाकों से पलायन जहां रुकेगा वहीं कई लोगों को रोजगार भी मिलेगा। गाजीपुर से ज्ञानपुर पहुंचे इन युवाओं का नगर पंचायत अध्यक्ष हीरालाल मौर्य के नेतृत्व में स्वागत किया गया। कार्यक्रम के अंत में नगर के कुछ लोगों को भारत यात्रा सेवार्थ सम्मान प्रमाण पत्र भी वितरित किया गया। नगर पंचायत अध्यक्ष ने एक मुट्ठी अनाज देकर भारत यात्रा को आगे बढ़ाया है। जब जब नगीचे चुनाव आवत है, भात मांगो पुलाव आवत है। यह लाइन इस वक्त ग्रामीण इलाकों में एकदम सटीक बैठ रही है। पंचायत चुनाव के तारीखों का भले ही अभी ऐलान नहीं हुआ है, लेकिन दावेदारों ने अभी से अपनी अपनी ताकत दिखाने लगे हैं। गांव के चट्टी चौराहों पर होर्डिंग नजर आने लगी है, तो वहीं गांव के नुक्कड़ों व चौपालों पर बैठ के सजने लगी हैं। एक दौर वह था जब अपने पड़ोसी से कोई मतलब नहीं होता था, लेकिन अब तो उसी पड़ोसी का चेहरा भाने लगा है और सलाम दुआ आशीष पांवलगी का दौर भी शुरू हो गया है। दावेदार मतदाताओं के सुख दुख में भागीदार होकर उनकी सेवा में जुट गए हैं। जिसके पास जितना वोट उसकी उतनी सेवा की जा रही है। कहीं कहीं तो लिट्टी चोखा का भी दौर अभी से चलने लगा है। भला ऐसा करेंगे भी क्यों नहीं, कुछ दिन हाथ पैर जोड़कर मान मनौवल कर लें, फिर पाँच साल तो चांदी ही चांदी है। इस तरह का दौर भदोही जिले के सभी छह विकास खंडों के ग्राम सभाओं में लगभग लगभग देखा जा रहा है।
न डरेंगे न डराएंगे, डंके की चोट पर सच दिखाएंगे। जब कोई गरीबों का हक मारेगा तब satyamnews का उसे खौफ सताएगा, क्योंकि हमारे युवा रिपोर्टरों की टीम bhadohi जिले की निगहबानी पर है। अब नसीर कुरैशी को दीजिए इजाजत। कल फिर होगी कुछ अहम खबरों के साथ मुलाकात। नमस्कार, आदाब।